नमस्कार, मैं दीपक स्वागत करता हूं आपका GYAN LEARNERS पर। और आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं आपका class 9 maths में Exercise 3.1। ठीक है, आपको पता है हम चैप्टर नंबर 3 कर रहे हैं, that is Coordinate Geometry. और इसका जो बेसिक कंसेप्ट का वीडियो था वो पूरा मैं आपको दे चुका हूं, आपको प्रोवाइड करवा चुका हूं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो आप जरूर वो वीडियो देख लें ताकि आपका जो कंसेप्ट हो और भी क्लियर हो। तो Exercise 3.1 काफ़ी छोटी एक्सरसाइज है, इसमें केवल दो क्वेश्चन है। ठीक है, तो देखिए पहला क्वेश्चन हम लोग पढ़ते हैं। ये कह रहा है how will you describe, आप कैसे डिस्क्राइब करोगे किसको, the position of table lamp. ठीक है, एक टेबल लैंप है ऑन योर स्टडी टेबल, आपके पास एक स्टडी टेबल है जिसमें आप पढ़ते होंगे। ठीक है, उसमें एक टेबल लैंप को रखा हुआ आपने, तो वो कह रहा है कि उसको आप कैसे डिस्क्राइब करोगे, उसकी पोजीशन को किसको करना है डिस्क्राइब टू अनदर पर्सन, किसी दूसरे पर्सन को, यानी कि आपका कोई फ्रेंड हो सकता है, आपकी मदर, आपके फादर या आपकी सिस्टर, आपके ब्रदर, कोई भी हो सकता है। आपको उसको डिस्क्राइब करना है कि भाई ये लैंप मैंने कैसे रखा हुआ है, इसकी पोजीशन को। आपको पता ना Coordinate का मतलब क्या होता है, पोजीशन ही दिखाना होता है। ठीक है, तो how will you describe, आप कैसे डिस्क्राइब करोगे पोजीशन ऑफ टेबल लैंप, उस पोजीशन को जहां पर टेबल लैंप रखा हुआ है, ये आपकी जो स्टडी टेबल है, किसको समझाना है, टू अनदर पर्सन। देखिए आपको अच्छी तरह से बता रखा बेसिक कंसेप्ट मैंने कहा, ये होती है आपकी वाई एक्सिस और ये होती है आपकी एक्स एक्सिस। ठीक है, ये एक्स एक्सिस पॉजिटिव के लिए और इधर नेगेटिव के लिए, इधर पॉजिटिव के लिए, इधर नेगेटिव के लिए। आपको अच्छी तरह से पता है ये क्या होता है, ओरिजिन होता है, यानी कि जहां से काउंटिंग होती है। तो मान लीजिए कि मैं मैंने एक, एक point दिखाना, मान लो कि मेरे पास एक point है दैट इज 2 3 है, मान लीजिए इसकी मुझे पोजीशन दिखानी है, मान लीजिए इसकी मुझे क्या दिखानी है, पोजीशन दिखानी है। तो ये होता है आपका एक्स Coordinate और ये होता है आपका कौन सा Coordinate, वाई Coordinate, आपको अच्छी तरह से पता है। तो एक्स यानी कि 2 चलना, देखिए मैं ये चला 1 और ये है 2, समझ में आ रहा है, ये 1 है और ये 2 है, और वाई में कितना चलना है, 3 चलना है। ठीक है, यानी कि 1 आपका ये हो गया, ये 2 हो गया और ये आपका 3 हो गया। ठीक है, तो इसको हम यहाँ मिलाएंगे, इसको यहाँ मिलाएंगे, जहां पे ये कट करेंगे that is a point position of 2 3। ठीक है, तो ये आपने दिखा दी। ऐसी आपके पास वो कह रहा है कि आपके पास एक टेबल है, ठीक है, स्टडी टेबल जैसे कि आपके पास होती है, ये मैं एक स्टडी टेबल बना रहा हूँ। ठीक है, आप स्केल से बनाएं प्रॉपर, एक अच्छी तरह से एक टेबल बना लें, इसमें टांगे भी लगा लें आप लगाना चाहें तो। ठीक है, मैं एक सिंपल फॉर्मेट में एक टेबल बना रहा हूँ, ये आपका स्टडी टेबल है। ठीक है, अब इस पे कहीं पे आपने क्या रखना है, लैंप रखना है। जैसे कि मान लीजिए लाइट भाग जाती है तो आप क्या रख देते हो, जो इमरजेंसी टॉर्च होती है, लैंप आप रख देते हो पढ़ाई करने के लिए। तो आपको डिस्क्राइब करना अनदर पर्सन को कि ये लैंप मैंने किस पोजीशन पे रखा हुआ है। तो ये देखिए टेबल है आपकी, और ये आपकी जनरली ये वाली साइड क्या होती है, लेंथ होती है, और जो छोटी साइड होती है दैट इज अ ब्रेथ। ठीक है, ये जितनी लेंथ ये होगी उतनी ही लेंथ ये होगी, जितनी ब्रेथ ये होगी उतनी ही ब्रेथ ये होगी। समझ में आ गई बात है। अब मान लीजिए आप इधर हो, ठीक है, आप यहाँ पर बैठे हुए, ठीक है, इस तरह से आप बैठे हुए और आपको आप पोजीशन डिस्क्राइब करनी है कि लैंप कहाँ पर रखा हुआ है। डन है बात, आई बात समझ में। यहाँ पर आप हो, इधर आप बैठे हुए हो, ठीक है, इधर आप हो और इधर ये लेफ्ट हो गया, ये राइट हो गया आपका, और ये हो गया आपका अपोजिशन। ठीक है, इधर अपोजिट साइड आपका हो गया। तो अब देखिए मैं मान रहा हूँ, स्केल मान रहा हूँ कि मान लीजिए मैं एक बॉक्स को दिखा रहा हूँ, सपोज करिए कि मैं एक बॉक्स को दिखा रहा हूँ आपको कितने सेंटीमीटर के इक्वल टू, मान लीजिए मैं 10 सेंटीमीटर के इक्वल टू दिखा रहा हूँ, ठीक है, 10 सेंटीमीटर आप इंच में भी रख सकते हैं, लेकिन जनरली हम सेंटीमीटर ही करते हैं मैथ्स में, ठीक है। चलिए, तो एक बॉक्स यानी कि एक बॉक्स यानी कि मान लीजिए इतना एक बॉक्स है, यहाँ से ये ऑरिजिन है ना, दैट इज ओ, ये ऑरिजिन है, तो एक बॉक्स ये हो गया। ग्राफ पेपर होगा ना अगर आपके पास, तो ग्राफ पेपर में तो ऑलरेडी बॉक्सेस बने होते हैं, ठीक है, तब आपको कोई मानने की जरूरत नहीं। ये 10 सेंटीमीटर हो गया, यहाँ से और आ, आगे जाएंगे तो दिस इज आपका ये हो गया 20 सेंटीमीटर, 10 और जाएंगे तो दिस इज 30 सेंटीमीटर, ठीक है। ऐसी और भी होगा आपका 40 सेंटीमीटर होगा, ऐसी और भी होगा 50 सेंटीमीटर, यहाँ पे होगा आपका 60 सेंटीमीटर, यानी कि पूरी टेबल मान लीजिए 60 सेंटीमीटर के सपोज करिए, ठीक है। आई बात समझ में? ऐसी इधर भी हम सेम मान लेंगे, इधर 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 वाले में भी ये हो गया 10 सेंटीमीटर, समझ में आ रही सेंटीमीटर में ही है, ये हो गया 20 सेंटीमीटर, ये हो गया आपका 30 centimetre, this is 40 centimetre, this is 50 centimetre, ठीक है। इस तरीके से आपने सपोज कीजिए, मान लीजिए अब आपने बताया अपने फ्रेंड को, सपोज करो, ठीक है, कि सपोज आपने बताया, सपोज दैट द डिस्टेंस, जो डिस्टेंस है किसकी, the distance of the lamp, जो लैंप आपका उसकी जो डिस्टेंस है लैंप की, फ्रॉम कहाँ से, फ्रॉम द शॉर्टर, शॉर्टर मतलब छोटी वाली जो साइड है, ठीक है, शॉर्टर एज, एज मतलब होता है किनारा या साइड आप बोल सकते हो, ये आपकी लॉन्गर साइड है और ये आपकी शॉर्टर साइड है, ठीक है। तो हमने कहा कि सपोज मान लीजिए, अब देखिए कुछ भी आ सकता है इसका अंदर, जरूर नहीं कि जो मैं वैल्यू ले रहा हूं वही वैल्यू लेनी है, आप अलग अलग वैल्यू भी ले सकते हैं, बात क्लियर। तो सपोज करो द डिस्टेंस ऑफ लैंप, ठीक है, जो आपका स्टडी लैंप है उसकी जो डिस्टेंस है शॉर्टर एज, शॉर्टर कौन सी है, इस वाली एज से, वो मान लीजिए आपकी वो कितनी है, 30 सेंटीमीटर। सपोज करो कि आप 30 गए इधर से, ये आपकी शॉर्टर एज ही है ना, तो इधर से आपने 30 चलना है, तो 10 ये हो गया, 20 और 30 मान लीजिए यहाँ तक आप आ गए, ठीक है, आई बात समझ में। और आप लॉन्गर से भी चलोगे क्योंकि आप टॉर्च जो स्टडी लैंप होगा आपने यहाँ थोड़ा ना रखा होगा, वो कहीं ना कहीं बीच में होगा ना, उसकी पोजीशन बतानी है। तो ऐसी हमने कहा कि सपोज कीजिए, मान लीजिए कि suppose the distance, the distance of the lamp, जो लैंप है आपका स्टडी लैंप, ठीक है, फ्रॉम कहाँ से, फ्रॉम द लॉन्गर, अब लॉन्गर एज यानी कि ये वाली एज, ठीक है, बड़ी वाली लॉन्गर एज, एज बोलो या साइड बोलो, वो मान लीजिए 25 सेंटीमीटर है। देखिए आप इनको वेरी भी कर सकते हैं, कोई रटने वाली बात नहीं कि 30 लिखना है, 40 लिख लो, 20 लिख लो, इसको 15 कर दो, मतलब एक को थोड़ा ज़्यादा कर दो, एक को थोड़ा सा कम कर दो, कितना भी ले लो। तो जो डिस्टेंस है ये तो आ गई 30 सेंटीमीटर, यानी कि इधर को, यानी कि शॉर्टर ये थी, इधर से हम 30 चले। अब लॉन्गर से दो लैंप की जो पोजीशन है वो लॉन्गर है, लॉन्गर कौन सी, ये वाली एज है, यहाँ से 25 ऊपर चलना है, 25 ऊपर चले 10, 20 और 30, तो 20 और 30 के बीचों बीच में आ जाएगा आपका कौन, 25 आएगा। भाई आएगा कि नहीं आएगा, ट्वेंटी और थर्टी के बीच में तो होगा कहीं ना कहीं, ट्वेंटी फाइव बीचों बीच में। तो आप इधर से इसको मिलाइए, ठीक है, और इधर से थर्टी वाला मिलाइए, ठीक है। आई बात समझ, थर्टी सेंटीमीटर था ना, तो ये भी कितना होगा, थर्टी सेंटीमीटर होगा। ये ट्वेंटी फाइव था तो ये भी कितना होगा आपका, ट्वेंटी फाइव ही होगा। तो यहाँ पे मान लीजिए आपने क्या रखा हुआ है, आपका जो स्टडी लैंप है वो मान लीजिए यहाँ पर आपने रखा हुआ है, ठीक है, study lamp, this is a lamp. तो इसकी पोजीशनिंग क्या हो गई, तो अगर मैं इसकी पोजीशनिंग बताऊं अकॉर्डिंग टू, ठीक है, तो position of lamp, position of lamp, ठीक है, लैंप की पोजीशन क्या होगी, तो आप चाहें तो लेंथ और ब्रेथ के अकॉर्डिंग भी बना सकते हैं कि लेंथ क्या है और ब्रेथ क्या है। तो देखिए लेंथ, लेंथ कितना चला, देखिए मैं टेन, ट्वेंटी और थर्टी, यानी कि थर्टी एक्स में चला मैं, दिस इज थर्टी सेंटीमीटर, ध्यान रखना सेंटीमीटर में ले रखे हैं, ठीक है मैंने, तो ये हो गया तीस सेंटीमीटर लेंथ और ये कितना हो गया ट्वेंटी फाइव, जितना ये है उतना ही है, यानी कि ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर आपका ब्रेथ है, ठीक है। तो मैं लेंथ और ब्रेथ में लूं तो आपका ये हो गया, लेंथ हो गया थर्टी और ब्रेथ हो गया ट्वेंटी फाइव। या आप उल्टा भी तो कर सकते हैं भाई, आप ऐसी जरूरत थोड़ी नहीं कि आप इधर ही बैठो, आप इधर से बोलोगे तो आप कैसे दिखाओगे, ब्रेथ इंटू लेंथ भी दिखा सकते हो, मतलब ब्रेथ हो गई ट्वेंटी फाइव और लेंथ हो गई थर्टी, ठीक है। ऐसे भी आप पोजीशन दिखा सकते हो, तो कोई भी समझ जाएगा, अच्छा जी हम इधर से बैठे थे, इसने थर्टी मेरे को इधर से बताया, यानी कि टेन ट्वेंटी थर्टी ये हो गया और ट्वेंटी फाइव ऊपर को चला ये टेन ट्वेंटी और ट्वेंटी फाइव हो गया, तो ये पोजीशन हो गई एक्स एंड वाई, ट्वेंटी थर्टी और ट्वेंटी फाइव। डन है बात, तो ये आपका क्वेश्चन नंबर डन फर्स्ट हो गया, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टू की और ढंग से पढ़ते हैं, काफी लेंथी क्वेश्चन आपको दिखेगा। देखिए क्वेश्चन नंबर टू, यह एक स्ट्रीट प्लान है, ठीक है। स्ट्रीट मतलब होता है गली, ठीक है, गली, स्ट्रीट प्लान, एक गलियों का एक प्लान दिखा रखा। अब देखिए पढ़ते हैं क्वेश्चन को ढंग से, काफी लेंथी क्वेश्चन है, लेकिन इसका जो आंसर है वो बिल्कुल शॉर्ट में करेंगे, ठीक है। यानी कि पूरी कहानी लिखी हुई है और कहानी का जो सारांश आता है वही आंसर होगा, ठीक है। एक छोटा सा आई बात समझ, देखिए समझते हैं। एक सिटी है, शहर है, हैज टू मेन, उसमें दो मेन रोड है, ठीक है। एक शहर है उसमें दो क्या है, मेन रोड है, which cross each other at the centre, ठीक है, जो एक दूसरे को क्या कर रहे हैं, क्रॉस कर रहे हैं। भाई दो रोड है ना, इस तरह से एक रोड ये है, एक रोड ये, एक दूसरे को क्रॉस कर रहे हैं, क्रॉस समझ के ना ऐसे, each other at the centre of the city, कहाँ पे कट कर रहे हैं, जो शहर है उसके सेंटर पे, ये सिटी का सेंटर है, ठीक है, सिटी का सेंटर है, सेंटर ऑफ सिटी, यहाँ पे क्रॉस कर रहे हैं। एक रोड आपकी ये हो गई road number one and this is road number two, समझ में आ रही बातें। तो एक रोड ये हो गई और एक रोड ये हो गई, दोनों एक दूसरे को क्रॉस कर रहे हैं, कहाँ पे, सेंटर ऑफ द सिटी, शहर के केंद्र पर, सेंटर किसके, सिटी के, शहर के सेंटर में क्रॉस कर रहे हैं। फिर आगे कह रहा है, देखिए पढ़िए, these two road are along the north south direction and east west direction, और ये दोनों के दोनों जो रोड हैं वो कैसी डायरेक्शन में, एक नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में और एक ईस्ट वेस्ट डायरेक्शन में। तो अच्छी तरह से आपको मालूम है क्या चीज, आपको बढ़िया तरीके से मालूम होगा कि भाई ये होता आपका डायरेक्शन का, अगर मैं ये बनाऊं तो ये होता, इधर होता आपका नॉर्थ, इधर होता आपका साउथ, इधर होता आपका ईस्ट, इधर होता आपका वेस्ट, ठीक है, पता ना, नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट, ठीक है, ये आपका डायरेक्शन का हमने ले लिया है, ठीक। तो वो कह रहा है कि जो दो रोड है ना, ये दो रोड कैसी होनी चाहिए, एक नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में एंड एक ईस्ट वेस्ट डायरेक्शन में होनी चाहिए आपकी जो ये दोनों रोड है। तो देखिए इसके अकॉर्डिंग हम बना लेते हैं, ध्यान से देखिए, ये हो गया आपका नॉर्थ साउथ वाली रोड, ये, ये हो गई आपकी कौन सी रोड, नॉर्थ और साउथ वाली रोड हमने ये बना दी, धन्यवाद, दिख रहा है आपको। और ये इधर के लिए बना दिया हमने ये कौन सी वाली, ईस्ट और वेस्ट वाली रोड, ठीक है, ये वाली, यानी कि ये हो गया आपका एक तरह से X axis and this is X dash, ठीक है, opposite direction, this is Y axis and this is Y dash, ठीक है, बात आ रही समझ में। तो इसको बोल रहा हो क्या, ये तो हो जाएगा आपका नॉर्थ, ये हो जाएगा आपका साउथ, ये हो जाएगा आपका ईस्ट, ये हो जाएगा आपका वेस्ट अकॉर्डिंग टू डायरेक्शन, ठीक है, इस डायरेक्शन पिक्चर के अकॉर्डिंग, समझ में आ गया। तो ये आपका पिक्चर बन गया नॉर्थ साउथ और ईस्ट वेस्ट। तो ये दो रोड है आपका, एक रोड ये हो गया, ठीक है, ये वाली रोड आप किसको भी रोड वन और रोड टू कह दीजिए। मान लीजिए आपका ये रोड नंबर वन हो गया, ठीक है, ये आपकी कौन सी हो गई, road number one and this is road number two, ठीक है, ये आपके रोड नंबर टू हो गए। और ये सिटी का सेंटर है, ठीक है, this is the centre of the city. C लिख देता हूँ, ऐसा ओ से दिखाते हैं, ये ओरिजिन है ना, क्या है ये ओरिजिन, जहां पे एक्स एक्सिस, ये आपकी एक्स एक्सिस हो गई, दिस इज वाई एक्सिस, ठीक है, आई बात समझ में। ये जहां पे काटेंगे दैट इज अ ओरिजिन, ठीक है, यहीं से मतलब काउंटिंग होगी, that is a centre of the city. समझ में आ गया जी बात, यहां तक डन हो गया क्वेश्चन। आगे भी क्वेश्चन, ठीक है, काफी मैंने कहा लेंथी क्वेश्चन है, देखिए, ठीक है, बुक में, इसीलिए मैं बुक से करवा रहा हूँ, ठीक है इसको। अब कह रहा ऑल द अदर स्ट्रीट, अब और भी स्ट्रीट है, स्ट्रीट मतलब गलियां हैं, ठीक है भाई, आप शहरों में क्या होती हैं, बहुत ज्यादा गलियां होती हैं, जितना बड़ा शहर उतनी ही ज्यादा गलियां, ठीक है। तो ऑल द अदर स्ट्रीट, अब जितनी भी सारी स्ट्रीट हैं ऑफ द सिटी, उस सिटी की, शहर की, run parallel to these road, वो किसके पैरेलल है, दीज रोड, इन रोड के पैरेलल है। पैरेलल समझते हो ना, जैसे कि ये रोड है, इसके पैरेलल ये हो जाएंगी, इसके पैरेलल ये ऐसे में हो जाएंगी, ठीक है, पैरेलल इस वाले के पैरेलल ऐसे हो जाएंगी गलियां, ठीक है, इस वाले के पैरेलल ऐसे हो जाएंगी गलियां, ठीक है, आई बात समझ में। अब वो कह रहा है and are two metre two hundred metre apart, और वो दोनों के दोनों एक दूसरे से कितने मीटर के डिस्टेंस पर हैं, 200 मीटर अपार्ट हैं। कौन, जो स्ट्रीट है, स्ट्रीट मतलब गलियां, कि जितनी भी गलियां हैं, ऑल द अदर स्ट्रीट, जितनी भी गलियां हैं, सारी गलियां ऑफ द सिटी, शहर की, रन पैरेलल। अब रन मतलब दौड़ नहीं रही है घड़ी, जो गलियां हैं, ठीक है। रन पैरेलल का मतलब वो पैरेलल हैं, किसके पैरेलल है? रोड के। एंड आर 200 मीटर अपार्ट, और वो एक दूसरे से कितने मीटर की डिस्टेंस पर है? 200 मीटर की डिस्टेंस पे है। मतलब अगर आपके पास ना ये एक रोड है ना, देखिए ये रोड नंबर वन है और ये रोड नंबर टू है। अब ये गलियां हैं, मान लीजिए ये आपका रोड वन है, ये रोड नंबर टू है। अब एक गली ये है, एक गली ये है, इनके बीच की जो डिस्टेंस है ना वो 200 मीटर है। समझ में आ रहा बात है, इनके बीच की डिस्टेंस 200 मीटर है। अब वो कह रहा है कि दोनों तरफ से गलियां ऐसे में भी हैं और ऐसे में भी, ऐसे में भी कितनी होगी इनके बीच की डिस्टेंस? 200 मीटर। और भी गलियां ऐसी, ऐसे में कितनी होगी डिस्टेंस? 200 मीटर की गलियां हैं। अब देखिए आगे पढ़ते हैं, आप 200 मीटर समझते हो, काफी है मीटर, हम बुक में नहीं दिखा पाएंगे, कॉपी में नहीं दिखा पाएंगे मीटर को, तो हमको उसने कुछ मेजरमेंट करने के लिए दे रखा है, ठीक है। क्या आगे पढ़ते हैं, देयर आर फाइव स्ट्रीट, यहाँ पे कितनी स्ट्रीट है? पांच स्ट्रीट है इन ईच डायरेक्शन, यानी कि हर एक डायरेक्शन में पांच स्ट्रीट हैं, पांच गलियां करनी है, ठीक है। In each direction, each direction मतलब नॉर्थ साउथ वाले में भी, ये जो नॉर्थ साउथ डायरेक्शन है और जो आपका ईस्ट वेस्ट डायरेक्शन में पांच पांच गलियां बना दो कह रहा है, ठीक है। Five street in each direction, ध्यान रखना क्या होनी चाहिए, all the street parallel to road, ठीक है, रोड के पैरेलल होनी चाहिए और उनके बीच की डिस्टेंस कितनी है, 200 मीटर अपार्ट, मतलब एक दूसरे से इतने मीटर की डिस्टेंस पे। अब वो कह रहा है using one centimetre equal to 200 metre. देखिए मैंने बोला था ना कि भाई 200 मीटर दिखाना मुश्किल है भाई, एक मीटर कितना हो गया आपका, जितना एक हाथ होता है, ठीक है, आधा लगभग, ठीक है, आई बात समझ, उतना एक मीटर होता है, वन मीटर होता है। अब 200 मीटर तो काफी हो गया आपका, आई बात समझ में, 200 मीटर काफी हो गया आपका। तो बुक कॉपी में 200 मीटर दिखाना मुश्किल है, इसलिए वो कह रहा है कि 200 मीटर को एक सेंटीमीटर के इक्वल मान लो, ठीक है। And draw a model of city, अब इस सिटी का मॉडल बनाओ on your notebook and represent the road street by single line, ठीक है। अब वो कह रहा है कि रोड को और स्ट्रीट को किससे दिखाओ, सिंगल लाइन से दिखाओ। तो हमने ऑलरेडी सिंगल लाइन से दिखा दी, रोड तो दिखा दी हमने, road number one, road number two. अब क्या दिखाओगे आप, गलियां दिखा दो, कह रहा है पांच पांच गलियां दिखा दो। और ये भी कह रहा है कि क्या एक सेंटीमीटर, वो कह रहा है ना कि गलियों के जो बीच की डिस्टेंस है अपार्ट 200 मीटर है, यानी कि हम वन सेंटीमीटर को ले लेते हैं। देखिए वन सेंटीमीटर हम ले लेते हैं, ये आपका स्केल, ठीक है, ये स्केल रख दिया मैंने। आप देखिए यहाँ से आपने पहले लाइन खींचनी है, कितने कितने पे, वन वन सेंटीमीटर। देखिए वन सेंटीमीटर ही हो गया, two and three four and five, पांच गलियां तो पांच ही बना रहे हैं, ठीक है, हम ज़्यादा नहीं बनाएंगे, ठीक है। ऐसे इधर से मैं पांच गलियों के लिए मार्क लगा देता हूँ, ठीक है। ऐसे आप बनाएं, आप चाहें तो थोड़ा और भी डिस्टेंस ले सकते हैं बढ़िया बढ़िया दिखने के लिए पिक्चर, ठीक है। और उसको एज अ वन सेंटीमीटर ही लेना। आपका जो ग्राफ पेपर है उसमें तो ऑलरेडी बना होगा, लेकिन हमारे पास ऐसा, ऐसा नॉर्मल पेज है तो इसमें हम ऐसे करके कट कर रहे हैं। अब आपको पांच गलियां बनानी है, ठीक है। तो ये हो गई आपकी इधर से नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में गली नंबर वन, ठीक है, ये हो गई आपकी गली number one, street number one, and this is the street number two, ठीक है। पैरेलल होनी चाहिए ना, पैरेलल समझ रहे हो किसके, रोड के, ये रोड है, रोड के पैरेलल खींचनी हो, क्योंकि उसने कहा था पैरेलल खींचनी है। और इनके बीच की डिस्टेंस कितनी है रोड के बीच की, इन गलियों के बीच की 200 मीटर, ठीक है, 200 मीटर, ये भी 200 मीटर है, ये भी 200, ये भी 200 मीटर, ठीक है। तो street number 1, street number 2, street number 3, street number कौन सी जी आपकी, स्ट्रीट नंबर हो गई 4 and this is street number 5, ठीक है, ये हो गई आपकी स्ट्रीट नंबर 5, क्लियर है। तो हम लिख देते हैं यहाँ पे, पूरा ना लिख के ऐसे लिखते हैं हम शॉर्ट में, स्ट्रीट नंबर 1, ये हो गई आपकी street number 2, street number 3, street number 4 and street number 5। देखिए पांच पांच बनानी ना, वो कह रहा है कि देखिए पढ़िए कि there are 5 street in each direction, हर एक डायरेक्शन में 5 हमें लेनी है स्ट्रीट, और वो क्या होनी चाहिए, पैरेलल टू रोड्स होनी चाहिए, ठीक है, रोड के पैरेलल, और इनके बीच की डिस्टेंस कितनी है, 2-2 सेंटीमीटर है, लेकिन हमने दो, सॉरी, 200 मीटर है और 200 मीटर को हमने अपनी हेल्प के लिए 1 सेंटीमीटर ले लिया है, ठीक है। चलिए अब इधर भी बनाओ स्ट्रीट, इधर भी तो बनानी है आपने, इसके पैरेलल भी तो, क्योंकि दोनों ईच डायरेक्शन मतलब एक डायरेक्शन ये हो गई तो इधर भी होगा, यानी कि इधर से भी हम लाइनें खींच देते हैं स्ट्रीट नंबर 1 ऐसे, ठीक है, समझ में आ रही बात है। तो आपको I hope मजा आ रहा होगा इस क्वेश्चन में, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है, आई बात समझ में। तो अब आ, बात आपको समझ में आ रही होगी कि Coordinate Geometry का यूज क्या है, तो इसीलिए Coordinate Geometry बेहद इंपॉर्टेंट है। मैंने Basic Concepts आपको बहुत बढ़िया तरीके से करवा रखा, आपने वो वीडियो जरूर देख ली होगी, ठीक है, क्योंकि तभी आपको बहुत अच्छी तरीके से समझ में आने वाला है, ठीक है। तो ये हो गई जी स्ट्रीट, गलियां जा रही हैं, ठीक है, डन है बात, ये हो गई। अब इधर से भी, इधर भी लिख दीजिए आप street number 1, street number 2, street number 3, street number 4 and street number 5, ठीक है, गली नंबर 1, गली नंबर 2, समझ गए। तो इस तरह से देखिए ये रोड थी नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में और ईस्ट वेस्ट डायरेक्शन में, सिटी का सेंटर है, यहाँ पे कट कर रही है, ठीक है। ए, वो कह रहा है कि हर एक डायरेक्शन में पांच पांच गलियां जा रही हैं, यानी कि इस डायरेक्शन में भी 5 स्ट्रीट जाएंगी, इस डायरेक्शन में भी जाएंगी। इन स्ट्रीट के बीच की डिस्टेंस कितनी है, 200 मीटर है, ये, ये 200 मीटर, ऐसी ऐसे में भी 200, ठीक है, क्लियर है जी बातें। अब देखिए अब आगे पढ़ते हैं क्वेश्चन, इतना तो हमने कर लिया है क्वेश्चन, डन है बात। अब देखिए आगे, यहां तक हो गया था कि represent road street by single line, ठीक है जी, हमने रिप्रेजेंट कर दिया, ठीक है, ड्रॉ कर दिया एक मॉडल सिटी का, तो इस सिटी का एक मॉडल हो गया। आगे बात समझ में, चलिए आगे पढ़ते हैं। There are many cross street in your model, ठीक है, सही बात है, there are many, बहुत सारी क्रॉस स्ट्रीट है, देखिए बहुत सारी क्रॉस स्ट्रीट है, देखिए जगह जगह क्या कर रही हैं, जो स्ट्रीट है, गलियां हैं, क्रॉस कर रही हैं, यहाँ पे भी, यहाँ पे भी, अनगिनत, अनकाउंटेबल, ठीक है, बहुत सारी कर रही होंगी ना जगह जगह, यहाँ पे, यहाँ पे जगह जगह क्या कर रही हैं, काउंट कर रही है, ठीक है, ये देखिए गिन सकते हो आप कितना है, ठीक है। तो अ पर्टिकुलर क्रॉस स्ट्रीट, ठीक है, किसी एक पर्टिकुलर क्रॉस स्ट्रीट में लेते हैं जहां पे वो कट कर रही है, is made by 2 street, सही बात है, वो दो स्ट्रीट से मिलकर बनी हुई है। जैसे ये क्रॉस है ना, तो ये दो स्ट्रीट, एक ये वाली स्ट्रीट और एक, एक ये वाली स्ट्रीट और एक ये वाली स्ट्रीट से मिलकर बना हुआ है, यानी कि दो स्ट्रीट से मिलकर बना हुआ है। कौन, एक क्रॉस स्ट्रीट, यानी कि यहाँ पे अगर क्रॉस कर रहे हैं ना ये, तो एक स्ट्रीट ये आ रही है और एक स्ट्रीट ये आ रही है, तब जाके वो क्रॉस कर रहा है। यहाँ पे ले लीजिए ये, ये वाला कैसे बना होगा, एक स्ट्रीट ये आई और एक स्ट्रीट ये आई, ठीक है, इन दोनों से मिलकर वो बना हुआ यहाँ तक वो कह रहा है, ठीक है। One running in north south direction and another in east west डायरेक्शन, ठीक है जी। एक जा रही है नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में, ये वाली स्ट्रीट नॉर्थ साउथ में जा रही है, और एक जा रही है आपकी ईस्ट वेस्ट डायरेक्शन में, ये वाला हो गया आपका ईस्ट वेस्ट डायरेक्शन में। तो एक स्ट्रीट वो कह रहा है आपकी नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में जा रही है, एक जा रही है ईस्ट वेस्ट डायरेक्शन में, ईस्ट और वेस्ट डायरेक्शन में जा रही है, ठीक है। और दोनों के दोनों कहीं ना कहीं क्रॉस कर रहे हैं, जगह जगह आपको क्रॉस स्ट्रीट मिल जाएंगे, ठीक है। डन है, बात यहाँ तक आ गई समझ में कि जो कोई भी आप एक पर्टिकुलर क्रॉस स्ट्रीट लीजिए वो बना हुआ है दो स्ट्रीट से मिलकर बना होगा, एंड वन रनिंग, एक जा रही है कहाँ से नॉर्थ साउथ डायरेक्शन है, एक ईस्ट वेस्ट डायरेक्शन। कोई भी पर्टिकुलर ले लो, ये वाला ले लो, तो ये वाला कैसे बनी हुई है, ये वाला क्रॉस स्ट्रीट देखिए यहाँ पे क्रॉस कर रहा ना, स्ट्रीट कैसे बनी हुई है, एक नॉर्थ साउथ वाली आ रही है स्ट्रीट और एक साउथ ईस्ट वेस्ट वाली आ रही है स्ट्रीट, तो ये ऐसे करके बना हुआ है। डन, यहाँ तक क्लियर। अब वो कह रहा है ईच क्रॉस, हर एक जो क्रॉस स्ट्रीट है is refer to in the following manner, वो इस तरह से उसको रेफर किया गया है। कैसे मैनर में, if the second street running in north south direction, देखिए जो सेकंड वाली स्ट्रीट है वो रन कर रही है, जा रही है north south direction, and fifth वाली जा रही है ईस्ट वेस्ट डायरेक्शन, तो वो कह रहा है कि मीट एट सम क्रॉसिंग, वो कहीं पर मिल रही है, then we will call this cross street ऐसे टू फाइव, तो हम उसको ऐसे दिखाएंगे। वो कह रहा है कैसे क्रॉस स्ट्रीट को दिखाएंगे हम टू फाइव से। अब देखिए टू फाइव से दिखा रहा है, अब टू टू किसको दिखा रहा है, सेकंड को। अब सेकंड स्ट्रीट किसको दिखा रहा है, नॉर्थ साउथ डायरेक्शन को, यानी कि आपका जो पोजीशन दिखाने का तरीका बता रहा, जो पोजीशन है किसकी, किसी भी स्ट्रीट की जहां पे वो क्रॉस कर रहा है, जहां पर वो क्या कर रहा है, क्रॉस कर रहा है, क्रॉस स्ट्रीट पोजीशन, ठीक है, क्रॉस स्ट्रीट जहां पे कोई भी स्ट्रीट एक पर्टिकुलर मतलब कोई भी ले सकते हो, ईच, ईच मतलब हर एक, ठीक है, ईच, ईच मतलब कोई भी आप ले लो, कोई भी उठा लो, ये ले लो, ये ले लो, ये ले लो, कोई भी जो क्रॉस स्ट्रीट है उसकी जो पोजीशन है, ठीक है, पोजीशन वो कह रहा है कि क्या है, देखिए यहाँ पे ये second street running north south direction, तो सेकंड टू किसको दिखा रहा है, नॉर्थ साउथ को, और फिफ्थ किसको दिखा रहा है, देखिए ईस्ट वेस्ट को। तो पहला यानी कि पहला आएगा आपका नॉर्थ साउथ एंड कॉमा दूसरा होगा आपका ईस्ट वेस्ट, ठीक है, ऐसे करके दिखाएगा। तो देखिए सेकंड वाला यानी कि टू और ईस्ट वेस्ट फिफ्थ वाला यानी कि फाइव, ठीक है। तो यहाँ पे अगर मैं दिखाऊंगा इसको, देखिए यहाँ पे अगर मैं दिखाऊंगा, पहले नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में जाएंगे हम, नॉर्थ साउथ डायरेक्शन वाली गलियां ये वाली हैं, देखिए नॉर्थ और साउथ वाली जो स्ट्रीट है गलियां ये वाली हैं, दिख रहा है ये वाली, तो वो कितना चलेगा टू सेकंड में। तो सेकंड वाली स्ट्रीट कौन सी है, ये वाली, देखिए ये वाली स्ट्रीट है सेकंड में, किस डायरेक्शन में, नॉर्थ और साउथ डायरेक्शन में, सेकंड स्ट्रीट ये, ठीक है। ऐसी फिफ्थ स्ट्रीट चल, फिफ्थ वाली जो स्ट्रीट है वो चलना आपने, फिफ्थ वाली वो किस में चलना है, ईस्ट वेस्ट में। कहाँ चलना है जी, ईस्ट वेस्ट में। तो ईस्ट वेस्ट वाली तो ये वाली है आपकी ईस्ट वेस्ट पांचवी, तो one two three four fifth, ये है फिफ्थ वाली। तो फिफ्थ वाली स्ट्रीट ये है और सेकंड वाली ये है। अब ये दोनों के दोनों कहाँ पे क्रॉस कर रहे हैं, देखिए सेकंड वाली ये है, तो सेकंड वाली ऊपर चलो, फिफ्थ वाली को यहाँ पे कट कर रही है यहाँ पर। तो ये point हो गया आपका टू एंड फाइव। कोई दिक्कत है जी, पोजीशन दिखा दिया आपने, देखिए यानी कि एक्स एक्सिस में टू चला और वाई एक्सिस में फाइव चला। देखिए one two three four five, one two three four five, इधर two, one two वन टू, समझ में आ गया, ये टू चला और ये फाइव चला, तो ये पोजीशन हो गए। तो यही चीजें यहाँ पे ये कह रहा है, समझ में आ गया कि इफ जो सेकंड स्ट्रीट है वो नॉर्थ साउथ डायरेक्शन को दिखा रहा है और फिफ्थ वाला east west direction meet at some crossing, कहीं पर वो मिल गए, दिख गया आपको, मिल गए, डन है बात। फिर कह रहा है कि यूजिंग दिस कन्वेंशन, इसका यूज करो, जैसा अभी हमने ये दिखाया, वो कह रहा है टू फाइव वाला दिखाया ना, वैसे ही क्या करो, यूज करो इसी का एंड फाइंड, इसको फाइंड करो कि how many cross street can be referred to as four three, कि कितनी जो क्रॉस स्ट्रीट है can be refer to as four three, कि कितनी फोर थ्री को दिखा रहा है, ठीक है। ये तो आपको उसने एग्जाम्पल के तौर पे दिखा दिया। तो फोर्थ, फर्स्ट पार्ट कह रहा है कि फोर थ्री को कितनी स्ट्रीट दिखा रही है, तो फोर्थ, अब फोर्थ किसको दिखाएगा, नॉर्थ साउथ को। ये हो गया आपका नॉर्थ साउथ पहला वाला, और जो तीसरा वाला है यानी कि ये वाला वो हो गया आपका ईस्ट वेस्ट, यानी कि नॉर्थ साउथ में आपको चलना है फोर और ईस्ट वेस्ट में आपको चलना है थ्री, ठीक है। तो नॉर्थ साउथ वाली गली नंबर फोर चलो, नॉर्थ साउथ वाली ये है गली number four, one two three four, तो फोर नंबर गली ये हो गई, आपने चूज कर लिया। अब थर्ड, थर्ड किसको दिखा रहा है, ईस्ट वेस्ट को, तो थर्ड ये ईस्ट वेस्ट वाली गलियां हैं, थर्ड वाली गली में चल जाओ, one two three, third number गली। अब ये दोनों के दोनों जहां पे कट करेंगे, थर्ड नंबर की गली ये हो गई, फोर्थ नंबर की ये हो गई, ठीक है। तो ये जहां पे कट करेंगे, देखिए कहाँ पे क्रॉस कर रही है, फोर्थ वाली ये है और थर्ड वाली आपकी ये है, तो देखिए यहाँ पर क्रॉस कर रही है, देखिए ये फोर्थ नंबर की है ना, ये वाली, ये किसकी गली है, फोर्थ, ये थर्ड नंबर की है, तो ये हो गया आपका कौन सा, ये हो गया आपका फोर्थ एंड थ्री, समझ में आ गया। तो पहला पार्ट तो हो गया, ठीक है जी, हमने उसकी पोजीशन दिखा दी फोर थ्री की। सेकंड आ जाओ, how many cross street can be referred three four, और कितनी थ्री फोर को दिखा रही है, तो एक एक तो दिखा रहा है, एक एक ही तो दिखा रहा है। अगला है थ्री फोर, तो देखिए यानी कि नॉर्थ साउथ में थ्री फोर चलेंगे और ईस्ट वेस्ट में कितना चलेंगे आप, नॉर्थ साउथ में थ्री और ईस्ट वेस्ट में फोर, तो नॉर्थ साउथ वाली गली में तीसरी गली पकड़ो, तो वन टू थ्री, ये आपकी तीसरी गली, ये वाली आपकी तीसरी गली, ठीक है। और ईस्ट वेस्ट में कौन सी गली पकड़नी है, फोर्थ वाली, ठीक है। तो इधर आ जाओ फोर्थ वाली में, इसमें किसमें, ईस्ट वेस्ट वाली में, ये है ईस्ट वेस्ट वाली, ठीक है, ईस्ट वेस्ट वाली गली, one two three and fourth number की गली, तो फोर्थ नंबर की गली ये हो गई और थर्ड नंबर की गली ये हो गई, ठीक है। ये दोनों के दोनों आपको कट कर रही है, यहाँ पे कट कर रहे हैं, देखिए ये हो गई आपकी थर्ड नंबर की गली, that is this north south direction, ये हो गई नॉर्थ और साउथ डायरेक्शन, थर्ड नंबर की गली, और ईस्ट वेस्ट में फोर्थ नंबर की गली, कौन सी है फोर्थ नंबर की गली, आप ये देखेंगे यहाँ पे कट कर रही है, तो ये point हो गया आपका कौन सा, थ्री और फोर, ठीक है। तो ये आपने दिखा दिया है, ठीक है। तो इस तरह से ये क्वेश्चन काफी लंबा था, लेकिन एक पिक्चर बनाना है उसी में आपका सब कुछ हो जाएगा, ठीक है। तो आई होप आपको ये पूरी एक्सरसाइज समझ में आ गया, ये क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा। Thank you so much for watching this video.